हेलो my beautifuls कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं Aarti and welcome to my channel beautify yourself. आज क्रिएट करने वाली हूं मैं ये reverse cat eyeliner makeup look. मेरे पास इंस्टा पे डीएम आया था कि प्लीज आप ये वाला लुक जरूर क्रिएट करके दिखाइए, तो मुझे ये लुक बहुत इंटरेस्टिंग लगा, थोड़ा ट्रेंडी लगा, तो आज क्रिएट करने वाली हूँ मैं ये लुक। एंड बिना किसी देरी के इंट्रो को लंबा किए हुए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। एंड गाइज अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा तो प्लीज जाइए चेकआउट कीजिए। मैंने अपनी छोटी सी बेटी को राधा जी बनाया था, जन्माष्टमी के लिए तैयार किया था। अगर आप भी चाहें अपने बच्चों को तैयार करना तो आप प्लीज वो वाली वीडियो जरूर चेक कर सकते हैं। एंड स्टार्ट करते हैं फटाफट से ये वीडियो। तो गाइज सबसे पहले यहाँ पे हम टोनर अप्लाई करेंगे अपने फेस को टोन करने के लिए। फेस वॉश कर लिया है, इसके बाद सैंडलवुड का टोनर अप्लाई कर रही हूँ from Alps Goodness. pH balance maintain करता है, पोर्स को मिनिमाइज करता है, फ्रेग्रेंस बहुत अच्छी है। एक लो बजट में अगर आप टोनर चाहते हैं तो। सीरम अप्लाई कर रही हूँ गुड वाइब्स का रोजिप सीरम। आप चाहें तो मॉइस्चराइजर अप्लाई कर सकते हैं, बट मेरे को ये बहुत पसंद है तो मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। एक मिनट की मसाज करूँगी और इससे मेरे ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा हो जाएगा मेरे फेस का। और थर्टी सेकेंड्स के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना अपने फेस पे ताकि अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। तब तक मैं अपने फेस को, लिप्स को सॉरी हाइड्रेट कर लेती हूँ। MyGlamm का लिप बाम है रोज़ ऑल डे, इसे अप्लाई कर रही हूँ मैं। फिर अप्लाई करेंगे हम प्राइमर। प्राइमर लगाना बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो अपने सीरम के अंदर भी प्राइमर मिला सकते हैं या ऑयल बेस्ड सीरम जो होते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। मैंने ब्लू हेवंस का सीरम लिया है, अच्छे से अप्लाई करने के बाद डैब डैब करना है और वन मिनट के लिए छोड़ देना है। तब तक मैं आपको इंट्रोड्यूस करा देती हूँ अपने MyGlamm पोज foundation से, जो कि एक HD foundation है। जी मैं फेस इसलिए बना रही हूँ क्योंकि सिक्स डबल नाइन का foundation है और बहुत ही कम क्वांटिटी में आता है। HD होने की वजह से इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। क्रीम बेस्ड foundation है तो ब्लेंड करने में थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है, लेकिन बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ, मैट फिनिशिंग के संग आपको ये foundation मिल जाता है। It comes with many shades and आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप देख सकते हैं ब्यूटी ब्लेंडर प्रोडक्ट बहुत कम अब्जॉर्ब करता है इससे, क्योंकि क्रीम बेस्ड foundation है ये, स्टिक foundation, बट इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और क्वांटिटी बहुत कम। नेक्स्ट गले पे अप्लाई कर लिया है मैंने। यहाँ पे ले रही हूँ NY Bae का लिक्विड कंसीलर अपने हाईलाइटिंग के लिए, जो मेरा हाईलाइटिंग एरिया है उसको अच्छे से कंसील करने के लिए। थोड़ी थोड़ी जगह लगाऊंगी, पहले अंडर आइज पे और नोज़ पे लगा लिया, उसे ब्लेंड करूंगी। Then उसके बाद मैं अपने ऑल ओवर फेस जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत है, जैसे फॉरहेड हो गया या क्यूबिक हो गया, चिन हो गया, वहाँ अप्लाई करूँगी, क्योंकि बहुत जल्दी ड्राई आउट हो जाता है। अगर मैं पूरे फेस पे एक बार लगा लेती हूँ तो जब तक मैं एक साइड का ब्लेंड करती हूँ दूसरी साइड का सूख जाता है।
ठीक है, नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी यहाँ पे कॉन्टोरिंग। कॉन्टोरिंग ले रही हूँ NY Bae का shade number seven. Nose contouring बहुत लाइट की है, बाकी पूरे फेस की जो कॉन्टोरिंग है वो हार्श की है, क्योंकि जो इंस्पायर्ड makeup लुक जिनका मैं कर रही हूँ, जो पिक्चर से मैं इंस्पायर्ड makeup लुक कर रही हूँ, उनकी कॉन्टोरिंग और ब्रॉन्जिंग बहुत ही अच्छी दिख रही है फेस पे, शेडो बहुत अच्छा आया हुआ है, that's why. Mac का लूज़ पाउडर लिया है, इससे मैं अपनी हाईलाइटिंग एरिया को, कंसीलिंग एरिया को सॉरी सेट कर लूँगी। एक अच्छे लूज़ पाउडर में इन्वेस्ट ज़रूर कीजिए, आप फिटमी का भी लूज़ पाउडर ले सकते हैं, बहुत अच्छा है वो भी। इसके बाद मैंने मैक का लूज़ पाउडर परचेज़ किया है, कॉस्टली बेशक है बट बहुत अच्छी क्वालिटी का है ये। यहाँ पे ले रही हूँ Eyetex Dazller का शेड नंबर कॉन्टोर, और इससे अपनी कॉन्टोरिंग सेट करूँगी। क्रीम कॉन्टोरिंग है, फेड आउट ईजिली हो जाती है तो उसको सेट करना भी ज़रूरी है। आप किसी और शेड से भी कर सकते हैं, मेरे हाथ में फटाफट से यही पिक हुआ, मैंने इसी से शेड से कॉन्टोरिंग अपनी सेट कर लिया। नोज़ कॉन्टोरिंग सेट करना ना भूलिएगा, बहुत अच्छी आपको फेस पे फिनिशिंग मिलती है उससे। यहाँ पे मैंने ब्राउन शेड लिया है, ये जैकलिन हिल की पैलेट है, ड्यूप है मेरे पास, इसी से, और थोड़ा थोड़ा करके ब्राउन शेड अपने क्रीज एरिया और लिड एरिया पे ऑल ओवर आइज पे यानी अप्लाई करूँगी। और थोड़ा थोड़ा बिल्डअप करना है, ज़्यादा सा नहीं करना, मैंने थोड़ा थोड़ा करके ही किया है। इसके बाद अप्लाई करेंगे हम अपना आईलाइनर, जो कि मेन अट्रैक्ट है इस पूरे लुक में। यहाँ पे लिया है म्यूज़िक फ्लावर का जेल आइनर, वेगा का ब्रश है मेरे पास, आपको थर्टी फोर्टी रुपीज़ का मिल जाएगा। और लोअर लैश लाइन पे मैंने एक लाइनर ड्रॉ किया है, जिस सिंपली लाइनर वाटर लाइन के पास, वाटर लाइन फिल नहीं किया, जिस वाटर लाइन के पास ड्रॉ किया है। फिर इसके बाद एक फ्लैट ब्रश से आप देख सकते हैं किस तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ, और थोड़ा आउटवर्ड्स और इनवर्ड्स उसको मैंने ड्रॉ किया है एक एज अ विंग की तरह, कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्ट नहीं लगाया। फिर इसके बाद ब्रश से सेट कर रही हूँ एक बार और हल्का सा प्रोडक्ट लेके विंग ड्रॉ कर रही हूँ, उसे सेट कर रही हूँ, क्योंकि वो बिल्कुल ब्लेंडेड लुक मिलता है आपको। फिर यहाँ पे पर्पल का मेरे पास काजल है, आप कोई सा भी ले लीजिए, आप चाहें तो म्यूजिक फ्लावर के जेल आईलाइनर से ही फिल कर लीजिए। टाइट लाइन करनी है, वाटर लाइन करनी है आपको, मेन काम आपका यही है। और थोड़ा सा आपने विंग ड्रॉ करना है, चाहे आप जेल आईलाइनर से ही कर लीजिए। मेरे को आपको दिखाना था दोनों तरीके से, आप चाहें काजल से ड्रॉ कर लीजिए, आप चाहे जेल आईलाइनर से ड्रॉ कर लीजिए। इसके बाद इसे ब्लेंड करना है कुछ इस तरीके से। आप वीडियो देखेंगे ना तो आपको थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा, नहीं समझ में आ रहा तो आप प्लीज़ थोड़ा सा वीडियो को स्लो कर लीजिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। दोनों आइज़ पे मैंने सेम कर लेना है। इस आइज़ पे मैं टाइट लाइन करना भूल गई थी अपनी अपर वाटर लाइन की, तो वो भी कर रही हूँ। फिर इसके बाद ब्राउन शेड लेकर लिया है, वही जो सेम मैंने ऊपर अप्लाई किया है, और नीचे लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई करना है ये काजल को, लाइनर को ब्लेंड करते हुए, ताकि आपको एक रेडिएंट और ब्लेंडेड लुक मिले। ठीक है, इससे आपका आईलाइनर बहुत ही सुंदर लगेगा। ये लाइनर लगाना बेसिकली बहुत ईजी है, लेकिन सिर्फ टाइम कंज्यूमिंग इसीलिए है क्योंकि इसे ब्लेंड करने में टाइम लगता है, बहुत पेशेंसली आपको ब्लेंड करना पड़ता है, बहुत सुंदर लगता है अदरवाइज़ ये। और जेल आईलाइनर को लॉक कर रही हूँ लिक्विड आईलाइनर से, जो कि बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ आपका हाथ लगेगा या स्वेट आएगा तो वो फैल जाएगा।
आइज़ को फिल कर लेना है, सॉरी आईब्रोज़ को फिल कर लेना है। सफोरा अल्ट्रा स्लिम पेंसिल ली है, 0.5 एम एम का इसका टिप होता है। और जो मॉडल थी जिसकी फ़ोटो का इंस्पायर्ड makeup लुक है, उनकी आईब्रोज़ बहुत थिक थी, बहुत भारी आईब्रोज़ थी। मेरी तो है नहीं। आप कंपैरिजन देख सकते हैं कि कितनी मोटी मुझे आईब्रो ड्रॉ करनी पड़ी है। अच्छा, इसकी जो टिप है बहुत अल्ट्रा फाइन है, तो उससे ना जो आपके आईब्रोज़ हैं वो जस्ट हेयर लाइक स्ट्रोक्स बिल्कुल ऐसे बनते हैं जैसे आपके असली हेयर्स हों। तो अमेजिंग प्रोडक्ट है मेरी साइड से, थम्स अप इस प्रोडक्ट को। अगर आपको कहीं से भी मिले तो प्लीज़ बाय कर लीजिएगा। डैम ब्यूटी ब्लेंडर लिया है, कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्ट नहीं है, सिर्फ ऐसी डैप डैप कर रही हूँ जो हार्श लाइन है वो रिमूव हो जाए जस्ट, और कुछ नहीं। लैशेज़ को कर्ल करके मैंने फेसेस कनाडा का मस्कारा लगाया है एंड मस्कारा अच्छे से भर भर के लगाना है आपको। मैंने इसके दो या तीन कोट अप्लाई किए हैं ताकि मेरे लैशेज़ जो हैं लिफ्ट अप लगें, वॉल्यूमनाइज्ड लगें और बहुत ही सुंदर लुक आया था ये लैशेज़ लैशेज़ का स्पेशली। मैंने कोई फेक आई लैशेज़ नहीं लगाई, सिर्फ ये मस्कारे से ही काम चल जाता है। अच्छा, इसको सेपरेट करना बहुत ज़रूरी, नहीं तो क्लमजी क्लमजी सा हो जाता है ये। मैंने एक छोटा सा कोम आता है वो हर ब्रश सेट में होता है, उससे अप्लाई किया है। अच्छे से लैशेज़ को अनकर्ल कर लिया है। यहाँ पे बायोटिक की लिपस्टिक ली है, इससे ब्लशर अप्लाई किया है और इसको सेट कर, अच्छा ये बहुत ज़्यादा लग गया था, मेरे को पता चल रहा था ज़्यादा लग गया। मैं पूरे फेस को कॉम्पैक्ट से सेट कर रही हूँ, इनफैक्ट ब्लशर को भी। तो आप देख सकते हैं मेरा ब्लशर लाइट हो गया है यहाँ पे, ठीक है। लिप लाइन कर रही हूँ अपनी ब्राउन शेड से, MyGlamm की मेरे पास लिप लाइनर है, रिसेंटली मैंने इसे परचेज़ किया था, बड़ा प्यारा शेड है ये वाला। अच्छा, मॉडल ने ना लिप ग्लॉस लगा रखा है, तो मुझे लिप ग्लॉस लगाना अच्छा नहीं लगता। लिपस्टिक शेड आपने देख लिया ना, वैसे बेला वॉस्टा का है, ठीक है। लिप ग्लॉस मैंने लगा लिया स्विस ब्यूटी का, मुझे लिप ग्लॉस लगाना अच्छा नहीं लगता। मैंने इसे थोड़ा सा रिमूव भी किया था आखिर में, अगर आप नोटिस करेंगे तो मैंने थोड़ा सा इसे रिमूव कर लिया है। हाईलाइटर अप्लाई कर रही हूँ, बिल्कुल लास्ट स्टेप है, और आईज़ पे भी अप्लाई करना है। अच्छा गाइज, ये जो कपड़े मैंने पहन रखे हैं फटाफट से इसे चेंज कर कर आती हूँ और आपको इसका लुक दिखाती हूँ। हाईलाइटर अप्लाई कर लेना है। देखिए मैंने लिपस्टिक में कह रही थी ना मैंने हटा लेनी है, हटा ली। कपड़े कर लिए हैं चेंज, अब लगा रही हूँ makeup फिक्सर। तो मेरा गाइज ऑल ओवर लुक ये था कंप्लीट। आई होप आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपका प्यार, आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत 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 कीमती है। आखिर फैमिली हैं आप, मेरी फैमिली बहुत जल्दी वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स क्रॉस करने वाली है। डिफरेंस देख लीजिए, कुछ भी नहीं दिखेगा क्योंकि मैंने पूरी कोशिश की है करने की, बट हाँ हेयर स्टाइल नहीं किया। हेयर स्टाइल में मैं बहुत ख़राब हूँ, मैं नहीं, मेरे को नहीं अच्छा लगता अपने हेयर्स के संग ज़्यादा मैजिक सा कुछ करना। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स जल्दी से पूरे करवाइए। तब तक मिलती हूँ आपको आपकी नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, stay safe, stay healthy.